नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं सुमित चौधरी और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्राचीन चीन के एक और धर्म के बारे में जिसका नाम है taoism और जिसको कहा जाता है द philosophy of flow, यानी बहाव के साथ बह जाइए। और ये बहाव किस चीज़ का है, ये टाइड किस चीज़ की है और किस तरीके से बह जाना है, इस चीज़ को हम समझेंगे। काफ़ी इंटरेस्टिंग सा कॉन्सेप्ट है ये taoism का। और साथ ही साथ ये वाला जो डायग्राम है आपने देखा होगा कई बार, ये है यिन और यान का, और यिन और यान का कॉन्सेप्ट भी काफ़ी मज़ेदार है, इसको भी हम समझेंगे। तो बेसिकली आज हमें बात करनी है taoism की, जो कि एंशिएंट चाइना का एक प्रोमिनेंट रिलीजन था, चाइना में ही ओरिजिनेट हुआ। हालांकि आज के समय चाइना में बहुत ज़्यादा लोग इसको फॉलो नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी इसके मानने वाले लोग जो हैं चाइना, इंडोनेशिया, ताइवान और जापान में रहते हैं। तो इस रिलीजन के बारे में जानते हैं कि क्या-क्या इसके कॉन्सेप्ट थे, किस तरीके से इसका ओरिजिनेशन हुआ और इसकी फिलोसॉफीज़ क्या है। ठीक है, अगर बात करें एंशिएंट चाइना की तो वहाँ पे मेनली तीन रिलीजन्स को फॉलो किया जाता था। तीन रिलीजन या तीन फिलोसॉफीज़ आप कह लीजिए, उनको फॉलो किया जाता था, जिसमें Buddhism जो है ये भारत में ही राइज हुआ, लेकिन चाइना का एक प्रोमिनेंट रिलीजन बना। भारत में कई लोग आए थे Buddhism को समझने के लिए, जैसे हेनसांग, फायहान जो चाइनीज़ पिलग्रिम्स थे, आपको सुना होगा आपने उनके बारे में। तो Buddhism था जो कि एक प्योर रिलीजन है। उसके अलावा Confucianism के बारे में हम पढ़ चुके हैं, Buddhism के बारे में भी वीडियो बन चुका है। Confucianism जो है ये एक फिलोसॉफी है, जिसको रिलीजन है या फिलोसॉफी, इसके ऊपर एक डिबेट है, लेकिन हमने इसके बारे में पढ़ लिया है कि ये फिलोसॉफी के ज़्यादा क्लोज है ना कि रिलीजन के। तो Confucianism जो है ये भी एक इम्पोर्टेंट फिलोसॉफी थी चाइनीज़ सोसाइटी की। उसके अलावा है taoism. Taoism जो है इसके बारे में हमें आज के बारे में आज इसमें पढ़नी है। तो Lao Tzu ये हैं और ये हैं कन्फ्यूशियस और ये हैं गौतम बुद्धा। तो इन तीनों की फिलोसॉफी चाइना में काफ़ी सारे लोग ऐसे थे जो तीनों को एक साथ फॉलो करते थे, क्योंकि इनमें कोई कॉन्ट्राडिक्शन था ही नहीं कि आपस में अगर जो Buddhism को मानने वाला व्यक्ति है वो taoism को नहीं मान सकता, ऐसा कोई रूल नहीं था। ऐसा Confucianism में भी ऐसा कुछ नहीं था। तो ये वाली वाली बात थी। तो आज हम बात करते हैं taoism के बारे में। आज की taoism के बारे में बात करने से पहले थोड़ी सी मैं आपको ये बताऊंगा कि आज जो चाइना है उसकी अगर आप डेमोग्राफी देखेंगे तो वहाँ पे मेनली रिलीजन फॉलो किए जाते हैं कैथोलिक, प्रोटेस्टेंट, Islam, Buddhism, ये आपको दिख रहा है मैप में। और कुछ हिस्सों में Taoism या taoism जिसको हम अभी पढ़ने वाले हैं, ये भी छोटे-छोटे पैकेट्स में फॉलो किए जाते हैं। तो उतना प्रोमिनेंट रिलीजन अब रहा नहीं है चाइना में ये फोक रिलीजन और taoism, लेकिन फिर भी बहुत सारे हिस्सों में taoism को मानने वाले लोग रहते हैं। ठीक है, तो आज इसकी ही बात करनी है। ओके, अब बात आती है कि taoism है क्या। Taoism को कई बार डी से भी लिखा जाता है, स्टार्ट यहाँ पे taoism में टी taoism है, यहाँ पे आपको लगेगा Daoism है, हालांकि इसको बोलते taoism ही है जो डी से लिखा हुआ है। ये सिर्फ भाषा का अंतर है। जो चाइना की एंशिएंट लैंग्वेज थी उसमें टी को डी लिखा जाता था, तो वो वहाँ से ये Taoism बना। और इस फिलोसॉफी ने चाइना की सोसाइटी को, चाइना के कल्चर को 2000 सालों तक इन्फेक्ट किया है, इन्फ्लुएंस किया है। तो इसका मतलब इसको हमें पढ़ना चाहिए, जानना चाहिए कि किस तरीके का ये कल्चर था।
और ये taoism जो फिलोसॉफी है ये किसके इर्द गिर्द बनी गई है, इसका आधार क्या है? तो ये है एक चाइनीज़ फिलोसोफर थे जिनका नाम था लॉर्जू, Lao Tzu इनको बोलते थे, और इनकी एक किताब थी जिसका नाम था डाओजी जिंग, डाओजी जिंग। इस किताब में जो चीज़ें लिखी गई हैं उन फिलोसॉफीज़ के आधार पर ही taoism religion की नींव रखी गई, ठीक है। उसके अलावा एक व्यक्ति और भी थे, इन टाओजो Lao Tzu की जो किताब है वो तो ये रही, और इनके एक डिसिपल थे जिनका नाम था जुंगसू। जुंगसू की किताब है उन्हीं के नाम पे जुंगसू। इन दोनों की अगर फिलोसॉफी को मिला दिया जाए तो आपके पास आ जाता है पूरा taoism religion. तो taoism की जो फिलोसॉफी है वो इन दो किताबों पे हैं, जुंगसू और लाओजी जिंग, ठीक है, टाओजी जिंग। अब बात आती है टाओ, टाओ बार बार टाओ आ रहा है, टाओ का क्या मतलब होता है, टाओ क्या शब्द है? टाओ का अगर शाब्दिक अर्थ ही देखेंगे तो इसका मतलब होता है द वे, और द वे तो क्या है, किसी चीज़ को करने का रास्ता, उसको करने का तरीका। तो सिर्फ तरीका है क्या? देखिए लाओ टाओ का जो मतलब है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स है और काफ़ी इसको समझने में आपको प्रॉब्लम आने वाली है, लेकिन फिर भी इसको समझने की कोशिश करते हैं क्या है। जो लाओ हैं, Lao Tzu हैं, उनकी ही भाषा में इसको क्या कहा गया है टाओ को, समथिंग अनफॉर्म्ड एंड कंप्लीट, कोई चीज़ जो कि ऐसी है जिसको बनाया नहीं गया है लेकिन फिर भी कंप्लीट है। कुछ समथिंग ऐसा जो कि हेवन और अर्थ के पहले से विद्यमान है, पहले से बॉर्न हो रखा है, सॉलिडली है, अकेला है, शांत है, स्टैंड अलोन है, अनचेंजिंग है, और सभी दुनिया की जो चीज़ें हैं, जो अंडर द हेवन, जो इस पूरे ब्रह्मांड की जो चीज़ें हैं उनके लिए मदर फिगर है। तो आप कुछ इसको उस तरह से देखिए जैसे हम कहते हैं ना परमात्मा, जो कि परमात्मा परमेश्वर जो कि बना हुआ नहीं है, अनक्रिएटेड है, जिसने सारी सृष्टि का निर्माण किया, उसी से ये सृष्टि निकली है। उसी तरीके से जैसे ब्रह्मा का कॉन्सेप्ट है ना Hinduism में, थोड़ा सा वैसे देखिए उसको आकार दे दिया है। अगर ब्रह्मा का कोई आकार नहीं होता, कोई फेस नहीं होता, तो वो टाओ जैसा आपको देखने को थोड़ा सा आपको लगेगा। कंप्लीटली नहीं कर रहा कि एकदम ही वैसा था, क्योंकि दोनों माइथोलॉजी लिखने वाले लोग जो दोनों हैं वो अलग-अलग जगह पे थे, तो कुछ हद तक सिमिलर है कि कुछ ऐसा जो कि सबके लिए फादर फिगर या मदर फिगर है, सब कुछ वहीं से निकला और सब कुछ वहीं पे विलीन हो जाएगा। कुछ ऐसा जो कि अर्थ और हेवन से पहले से है, जो अनबॉर्न है, अनफॉर्म्ड है, फिर भी कंप्लीट है, एम्प्टी है लेकिन फिर भी कंप्लीट है, ये है। अब बात आते हैं कि फिर भी अगर समझ में नहीं आए तो एक बात Lao Tzu नहीं कही थी। Lao Tzu ने क्या कहा कि भाई ये जो चीज़ है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ इसका नाम मुझे नहीं पता कि क्या है, चलो इसको टाओ कह देते हैं। लेकिन टाओ जो है ना, इसको कंप्लीटली शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। देखिए, क्योंकि टाओ जो है वो इटरनल है, एक अनंत है, शब्दों की एक सीमा होती है, टाओ की सीमा नहीं है, तो शब्दों में उसको कैसे बयां किया जा सकता है। टाओ को कंप्लीटली न समझाया जा सकता है न ही समझा जा सकता है, और ऐसा टाओ जिसको समझा दिया तो वो टाओ ही क्या हुआ, एक ऐसा टाओ जो कि अनंत है, उसको पूरी तरीके से समझाया नहीं जा सकता, ये कहा था Lao Tzu ने। ठीक है, तो जितना आप समझ पाएँ उतना बेहतर। हम समझने की इसको कोशिश करते हैं लेकिन कंप्लीटली तो हम समझ ही नहीं पाएंगे। ठीक है, ये इसकी फिलोसॉफी है ओरिजिनली। तो समझते हैं क्या है। Tao is the flow of universe, source of reality, yet infinite, infinite, yet infinity, empty भी है, इनफाइनाइट भी है, कंप्लीट भी है, अनक्रिएटेड भी है, और ये इन सब के बावजूद इस पूरे यूनिवर्स को डायरेक्ट करता है, इसको गाइड करता है कि इसको किस दिशा में चलना है। यूनिवर्स के जो लॉ हैं वो टाओ से ही निर्मित हैं, यूनिवर्स जो है खुद वो ही टाओ से निकला है, तो सब कुछ टाओ का ही है, टाओ से ही निकला है और टाओ में ही विलीन हो जाना है। ये टाओ का कॉन्सेप्ट है कि टाओ क्या है उसके लिए। उसका मतलब होता है the way. Tao का मतलब है कि जो रास्ता जिसके तहत, जिसके तरीके से हमें, जिस फ्लो के तहत हमें काम करना है, जिस रास्ते को हम तोड़ नहीं सकते, मरोड़ नहीं सकते, वो वाली बात है। ठीक है, अब बात आती है कि Taoism कहता क्या है। Taoism holds that human and animals, मतलब all living organism should have to live in the balance with the Tao. तो टाओ के जो रूल्स हैं उसके साथ बैलेंस में रहना पड़ेगा, उन रूल्स के साथ आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते। जैसे नेचर के कुछ रूल हैं, कुछ कायदे हैं, जैसे ग्रेविटेशन है, उस ग्रेविटेशन को आप ख़त्म नहीं कर सकते, आप उसको तोड़ नहीं सकते। हाँ, मतलब जो चीज़ें हैं, मतलब आप ऐसे मत कीजिएगा अलग अलग कि आप ग्रेविटेशन आप हवा में नहीं उड़ सकते खुद से, मतलब आप एरोप्लेन से उड़ सकते हैं, वो एक अलग है, वो अलग कॉन्सेप्ट है, लेकिन आप उस बैलेंस के साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकते। तो बेसिकली हर किसी को उस बैलेंस के साथ काम करना पड़ेगा, नेचर के रूल्स के साथ रहना पड़ेगा, यही एक कॉन्सेप्ट है। उसके अलावा कहा कि स्पिरिचुअल इमॉर्टलिटी की बात करते हैं टाओइस्ट, ठीक है, और जो स्पिरिट है, जो आत्मा है, उसको कहा गया है कि बॉडी और यूनिवर्स के बीच में वो एक लिंक है, ठीक है, और डेथ के बाद यूनिवर्स में वो स्पिरिट जो है वो विलीन हो जानी है। ठीक, अब Taoism के जो मानने वाले हैं वो एंसेस्टर्स की वर्शिप करते हैं, हेवन कल्ट्स को मानते हैं और नेचर की sovereign, divine nature of sovereign, nature of sovereign के बारे में भी बात करते हैं। तो जो एंसेस्टर्स की जो पूजा करना है, कल्ट्स ऑफ हेवन को मानना है, ये वाली चीज़ें जो हैं आपको Confucianism में जो है वो ज़्यादा पूजा पाठ की बात नहीं होती, उसमें सिर्फ मॉरलिटी की बात होती है। और ये बात हम अभी करने वाले भी हैं कि डिफरेंस और इनमें सिमिलरिटी क्या है, क्योंकि हमने Confucianism को तो पढ़ लिया है, अब हम Taoism को भी पढ़ रहे हैं, तो इसके बारे में थोड़ी सी एक तरीके से सिमिलरिटी और डिफरेंसेस को देख लेते हैं। कन्फ्यूशियस जो थे उन्होंने समाज में जो सोसाइटी है उसमें हार्मनी की बात की कि रूलर कैसा होना चाहिए, समाज में हर एक व्यक्ति को किस तरीके से बिहेव करना चाहिए, पिता का पुत्र के साथ रिलेशन, हस्बैंड का वाइफ के साथ रिलेशन, ये हमने पांच रिलेशन पढ़े थे ना, रूलर का अपनी प्रजा के साथ रिलेशन, भाई का बहन के साथ, बड़े भाई छोटे भाई के साथ रिलेशन, वो सब रिलेशन जो हैं वो सोसाइटी में हार्मनी के लिए किए गए थे।
रूलर हेवन की बात, यूनिवर्स की बात भी की थी, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं की थी, इस एक्सटेंट पे नहीं की थी कि उसको आप रिलीजन मान लें। तो ये एक फिलोसॉफी थी जो कि मॉरलिटी के ऊपर ज़्यादा बेस है, ठीक है। इस चीज़ में Lao Tzu भी बिलीव करते हैं, लेकिन Lao Tzu एक एक स्टेप आगे लेके मेटाफिजिक्स की भी बात करते हैं, पर्सनल व्यू की भी बात करते हैं, यूनिवर्स के साथ जो रिलेशंस हैं उनकी भी बात करते हैं, ठीक है। और जो ऑर्थोडॉक्स कन्फ्यूशियस हैं, वो लोग Confucianism को जो मानने वाले लोग हैं, वो मॉरल और पॉलिटिकल ग्राउंड्स पे व्यक्ति की क्या दायरा होना चाहिए, क्या किस तरीके से उसको बिहेव करना चाहिए, इसके ऊपर ही ज़्यादा जोर देते हैं, ठीक है। तो ये इनमें एक कॉमन डिफरेंस है, आप समझ जाएंगे क्या है। अब जिस व्यक्ति के इर्द गिर्द ये पूरी फिलोसॉफी बनी है उस व्यक्ति को समझते हैं, उनका नाम है Lao Tzu. और Lao Tzu एक नाम नहीं है, किसी ने नहीं कि इनका जन्म हुआ और Lao Tzu इनका नाम रखा। Lao Tzu का मतलब होता है द ओल्ड मास्टर। ये एक ऑनरिफिक नेम है, ऑनर के लिए एक टाइटल दिया गया है, और ये जो नाम है इसका नाम है ओल्ड वनरेबल मास्टर, ठीक। अब इनका जवन, जन्म कैसे हुआ इसके ऊपर काफ़ी सारे विवाद हैं। कुछ लोग कहते हैं कि ऐसा कोई व्यक्ति था ही नहीं जिसका नाम Lao Tzu है, ये तो ऑनर के लिए नाम रख लिया इन्होंने Taoism के मानने वालों ने। ये वैसा ही है जैसे कि होमर, अगर आप वेस्टर्न फिलोसॉफी में, ग्रीक फिलोसॉफी में होमर की बात करें तो होमर का भी इसी तरीके का आपको देखने को मिलेगा कि होमर को लोग क्या कहते हैं कि होमर कोई व्यक्ति था भी या नहीं, कहीं पे जन्म हुआ भी था कि नहीं, कुछ पता नहीं, ठीक है, क्योंकि पूरी तरीके से उसके बारे में अभी तक कोई शोध हुआ नहीं, ठीक। तो होमर थे कि नहीं उस तरीके से कुछ चीज़ें इस Lao Tzu के बारे में भी हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग उतना होमर जितना नहीं, इसमें डिस्प्यूट नहीं है, कुछ हद तक ही है। ज़्यादातर लोग मानते हैं कि ये वॉरिंग पीरियड जो था ना, वॉरिंग स्टेट पीरियड जिसमें कन्फ्यूशियस का जन्म हुआ, उसी दौरान पाँचवीं छठी शताब्दी में इनका भी जन्म हुआ था, ठीक है। और इनका बचपन का नाम था अर्ली, ठीक। उसके बाद इन्होंने, इनको जाना क्यों जाता है? इनको जाना जाता है अपनी किताब लाओ टाओ जी जिंग की वजह से, डाओ जी जिंग या टाओ जी जिंग जिसको कहा जाता है, जिसका मतलब होता है the way and its power. ये जो किताब है, जो फिलोसॉफी है, जो आइकनोक्लास्टिक स्पिरिचुअल फिलोसॉफी जिसके बारे में पूरी की पूरी ये नींव रखी गई Taoism की, ये जो धर्म है की जो किताब लिखी, इसी वजह से जाना जाते हैं। और इनका जो पद है, जो इनका ओहदा है, वो इतना लेजेंडरी है कि लोग इनको टाओ मानते हैं कि टाओ जो एक गॉड की तरह टाओ को देखते हैं ना, तो वो गॉड के खुद धरती के ऊपर अवतार थे ये एक तरीके से। तो इनकी एक तरीके से मूर्तियां बनी हुई हैं, जो मंदिर हैं उनके अंदर, जो Taoism के मंदिर हैं वहाँ पे इनकी मूर्तियां लगी हुई हैं, लोग इनको पूजते हैं, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं। तो काफ़ी बड़े लेजेंडरी फिगर हैं ये Taoism में। अब इनके बारे में जानने से पहले इनकी टीचिंग्स जानने के बारे में इनके व्यक्तित्व को समझते हैं और किस तरीके की बातें इन्होंने कही वो इनके कोट्स से समझिए। काफ़ी सारे कोट्स हैं इनके, खुद भी आप सर्च कीजिएगा, आपको इंपॉर्टेंट अच्छे लगेंगे। जो आपको कमेंट सेक्शन में आप लिखिएगा जो आपको ज़्यादा अच्छा लगे। मैं अपने जो कुछ, अ, मुझे अच्छे लगे मैं आप डालता हूँ, बताता हूँ।
सबसे पहला है care about what other people think and you will always be their prisoner. तो अगर आप ये सोचेंगे कि दूसरे मेरे बारे में क्या सोचते हैं तो आप हमेशा उनके गुलाम बन जाएंगे। ये बात कही थी Lao Tzu ने। कितनी इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आप दूसरों को खुश करने में लग गए कि ये व्यक्ति किस तरह से खुश रहेगा, ये व्यक्ति मेरे बारे में क्या सोचता है, तो आप हमेशा उसी के अकॉर्डिंग काम करेंगे। आप अपनी मर्जी के मालिक तो कभी हो ही नहीं सकते। तो इसके क्या हो गए, गुलाम हो गए। तो इसलिए वो कहते हैं ना कि लोग क्या कहेंगे, सोचेंगे, ये भी अगर आप सोचेंगे तो वो क्या सोचेंगे। तो उस चीज़ को जाने दीजिए, आप खुद की मर्जी के मालिक बनिए। ये बात Lao Tzu ने 5वीं शताब्दी बीसी में कह दिया था और अभी तक लोग इस चीज़ को समझ नहीं पाए हैं। उसके अलावा देखिए ये कितना अच्छा कोट है, water is the softest thing yet it can penetrate mountains and earth, this show clearly the principle of softness overcoming hardness. तो पानी जो है वो दुनिया की सबसे सॉफ्ट चीज़ है, उसके बावजूद भी वो पहाड़ों और धरती को चीर के अपना रास्ता बना लेता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो सॉफ्टनेस है वो हमेशा हार्डनेस पे ऊपर भारी पड़ती है, सॉफ्टनेस की हमेशा जीत होती है, ये बात इन्होंने कही। ठीक है, उसके अलावा ये वाला जो कोट है ये तो मैंने कहीं क्लिनिक में देखा था, और ये देखो क्या है, watch your thought they become words, watch your words they become action, watch your action they become habit. तो क्या कहना चाह रहे हैं कि अपने जो थॉट हैं उनकी निगरानी कीजिए, सोचिए, देखिए उनके बारे में, क्योंकि अल्टीमेटली वो एक दिन आपके शब्द बनेंगे। जो आप सोचेंगे वही आप बोलेंगे, और जो आप बोलेंगे वही आप करेंगे, और जो आप करेंगे वैसी आपकी आदतें बन जाएंगी, और जो आपकी आदतें बन जाएंगी वो आपके कैरेक्टर को डिफाइन करेंगी, और आपका जो कैरेक्टर है वही आपकी डेस्टिनी को तय करेगा कि आपकी किस्मत क्या होने वाली है। तो आपकी सोच से सारी चीज़ पहुंचती है डेस्टिनी तक। यहाँ तक जो आप डेस्टिनी को ब्लेम कर देते हैं, एक्चुअल में वो सारी की सारी चीज़ें आपके सोच से शुरू हुई थी। तो इस तरीके की बातें Lao Tzu ने कही। अब इनके बारे में जानते हैं कि इन्होंने टीचिंग्स क्या-क्या दी और taoism की जो नींव रखी गई है, taoism की जो फिलोसॉफीज़ हैं वो क्या है। Taoism में जो मेन मुद्दा है वो ये है कि जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसको हार्मनी में रहना है यूनिवर्स के साथ, एक बैलेंस बना के रखना है। यूनिवर्स के जो कुछ रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, कोऑर्डिनेशंस हैं, उनके साथ ही आपको रहना है। जो एनर्जी आपको मिली है अंदर, उस एनर्जी का आपको इसके साथ बैलेंस बनाने में एक तरीके से कंट्रीब्यूशन करना है। आप यूनिवर्स के खिलाफ नहीं चल सकते, आप टाइड्स के खिलाफ नहीं चल सकते, आपको यूनिवर्स के साथ समन्वय बनाना पड़ेगा, बैलेंस बनाना पड़ेगा। ये इंपॉर्टेंट है। अगर नहीं बनाया तो केओस हो जाएगा और एक तरीके से अनस्टेबिलिटी हो जाएगी पूरे यूनिवर्स में। सिर्फ एक व्यक्ति से नहीं, वो ऑब्वियस है, लेकिन आपकी लाइफ में उसकी वजह से अनस्टेबिलिटी जरूर हो जाएगी, ये वाली बात है। उसके लिए इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया था ची और क्वी। ये ची की जो है ये बात मैं अगली स्लाइड में बताता हूँ। कॉन्सेप्ट ऑफ की, जिसको सी एच आई भी लिख देते हैं, ये क्या है?
एक्चुअल में ची जो है वो एक कॉस्मिक साइकिल है या एनर्जी है, या आप जिस तरीके से स्पिरिट मान सकते हैं उस तरीके से है, जो कि हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में होती ही होती है। उसके जन्म से ही वो होती है उसके अंदर, उसको किसी तरीके से बाहर से उसको इंस्टॉल नहीं करना होता। हर व्यक्ति जब जन्म लेता है तो साथ में उसके ये की एनर्जी होती है। अब ये बात है कि ये इस तरीके से है कि इसको आप अलग नहीं कर सकते, कोई व्यक्ति इसके बिना रह ही नहीं सकता। जैसे इंसान की बॉडी में अगर ब्लड नहीं हो तो वो ज़िंदा नहीं रह सकता, उसी तरीके से अगर की नहीं है तो उसके बिना ये आदमी रह नहीं सकता, या ये कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म सर्वाइव नहीं कर सकता। तो अब इस क्यू की का करना क्या है, अब इस ची या की जो है इसका जो रिलेशनशिप है बॉडी माइंड इन्वायरमेंट, इसको पूरी तरीके से आपको क्या करना है, बैलेंस बना के रखना है। यूनिवर्स की एनर्जी का जो इंटरनल एनर्जी है उसके साथ कोऑर्डिनेशन बनाना है, बेसिकली बात ये है। और बनाएंगे कैसे वो Lao Tzu ने खुद बताया, वो उसका तरीका बताएंगे आगे देखना, एक एक चीज़ें आपको क्लियर होती जाएंगी, समझिएगा। अब ये फाइनली ये डायग्राम आया जिसका नाम है यिन और यान। यिन और यान क्या होता है इसको समझेंगे, और ये वाली जो लाइन है इसको आप आगे समझना कि जो फ्लो है किसके साथ, फ्लो के साथ कैसे जाना है वो अभी मैं समझाऊंगा। तो पहले यिन और यान का समझिए। यिन मतलब होता है फेमाइन और यान मतलब होता है मस्कुलिन, ठीक है। मस्कुलिन यान जो है ये वाइट वाला हिस्सा जो है ये मस्कुलिन यान है और ब्लैक वाला हिस्सा जो है वो यिन है, ठीक है। तो प्रिंसिपल बैलेंस बना के रखना है कि यिन और यान के साथ। अब इसको समझिए, यिन का मतलब होता है, सॉरी यान का मतलब होता है ऑल गुड थिंग्स, सारी अच्छी क्वालिटीज़ के बारे में करता है। ये वाइट साइड है ना, ये अच्छी क्वालिटी के बारे में बात करता है। इनका लिटरली मतलब ये होता है, यिन का मतलब होता है डार्क साइड और यान का मतलब होता है सनी साइड, ठीक है। और इसको मस्कुलिन बोला गया है, इसको फेमाइन बोला गया है। डार्क साइड में सारी की सारी पैसिव क्वालिटी है। लेकिन एक चीज़ और है, कहा गया है कि ये चीज़ें को आप ये मत मानिए कि ये इसके खिलाफ है, कोई व्यक्ति सोचे कि मैं सारे के सारे ये वाले गुण ले लूँ, अच्छे वाले काम ले लूँ तो बहुत अच्छा हो जाएगा, बैलेंस बन जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। हमें इन दोनों के साथ बैलेंस बना के रखना है। इनका बैलेंस अगर नहीं रहा तो केओस हो जाएगा। आप अगर सोचें कि सारा का सारा यान की तरफ झुक जाएं, वो तो सारे गुड वर्च्यूज़ हैं तो हमारा बहुत अच्छा हो जाएगा, ऐसा नहीं है। आप ये देखिए कि लाइट की कीमत तब पता चलती है जब आप जानते हो कि अंधेरा क्या है, डार्कनेस क्या है। आप मीठे का स्वाद तब बता पाते हैं जब आपको पता चले कि कड़वा क्या होता है, ठीक है, फीका क्या होता है। तो इसी तरीके से अगर कोई चीज़ आपको डार्क साइड नहीं पता तो आपको उसकी पॉजिटिव साइड भी नहीं पता। तो दोनों के बीच में आपको बैलेंस बना के रखना ज़रूरी है, हार्मनी बना के रखनी बहुत ज़रूरी है। ये चीज़ है। आप इसको देखेंगे, आप देखेंगे कि यान की साइड आप देखेंगे तो आपको ऑर्डर दिखेगा, तो दूसरी तरफ यिन की तरफ आपको केओस दिखेगा। केओस कोई नहीं चाहता, ऑर्डर प्रॉपर तरीके से हर कोई चाहता है, लेकिन फिर भी इनके बीच में एक तरीके से कोऑर्डिनेशन होना ज़रूरी है।
मस्कुलिनिटी होती है, इधर फेमिनिटी होती है, इधर दिन है तो इधर रात है, और इधर नॉन है इधर अननोन है, इधर अथॉरिटेरियनिज्म है तो इधर डिकेनिज्म है, इधर फासिज्म है इधर निहिलिज्म है। निहिलिज्म और फैसिज्म क्या होता है आप ये सोचिए। फासिज्म आप जानते हैं कि फासिज्म तो एक तरीके की गवर्नमेंट होती है, जैसे हिटलर की गवर्नमेंट थी, extreme right wing, far right wing party होती थी, ठीक है। निहिलिज्म क्या होता है? निहिलिज्म तो रिलीजन से रिलेटेड है। कोई व्यक्ति जो कहता है कि पूरी तरीके से किसी रिलीजन को फॉलो ही नहीं करता, किसी लॉ को, किसी कानून को मानता ही नहीं है, वो निहिलिज्म है एक तरीके से। अगर आप निहिलिज्म को मानने वाले होते तो आपको taoism पढ़ने में कोई इंटरेस्ट नहीं होता, आप मानते ही नहीं उस चीज़ को, इन चीज़ों के बारे में जानते ही नहीं, बेसिकली ये है। अब बात है कॉन्सेप्ट ऑफ वुक्सिंग। वुक्सिंग क्या है इसको और समझते हैं। Everything we find our external और internal terrain belongs to one of the five element. हाँ, ये इंपॉर्टेंट बात है कि पांच एलिमेंट से ही बनी है हर एक चीज़, ठीक है। हर एक चीज़ जो आपके अंदर है, आपके बाहर है, इस पूरे यूनिवर्स में, चाहे वो लिविंग है नॉन लिविंग है, वो पांच चीज़ों से बनी है। और वो पांचों चीज़ें एक दूसरे से बहुत ज़्यादा इंटरलिंक्ड हैं, उनके साथ एक दूसरे का कोऑर्डिनेशन है, एक दूसरे को कंट्रोल करती हैं, एक दूसरे को बैलेंस करती हैं। अगर उनमें बैलेंस है तो आप हेल्दी रहेंगे, प्रॉस्परस रहेंगे। वो पांचों चीज़ें क्या हैं अभी दिखाऊंगा आपको। अगर आप उन चीज़ों में बैलेंस बना के नहीं रह पाए तो आप बीमार होंगे, आपका जो सिस्टम है, बायोलॉजिकल सिस्टम हो या यूनिवर्स के साथ आपका सिस्टम हो, वो सारा बिगड़ेगा, आपकी लाइफ में चीज़ें ख़राब होंगी। तो वो पांच चीज़ें क्या हैं? वो पांच चीज़ें हैं ये क्या क्या है? Fire, earth, metal, water, wood. ये पांच चीज़ें हैं जिनके बीच में आपको कोऑर्डिनेशन बना के रखना है। ये पांचों चीज़ों से ही, फाइव एलिमेंट से ही सब कुछ बना है। आप Hinduism की बात करें, वहाँ पे भी पंच तत्व की बात होती है कि पंच तत्व से ही ह्यूमन बना है, इंसान की बॉडी पांच तत्वों से बनी है। पांच तत्व कौन कौन से हैं उनमें देखो, एक फायर और अर्थ तो यहाँ पे आपको दिख रहा है, वाटर भी दिख रहा है, दो और हैं, वो आप कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है। तो इन चीज़ों के बीच में एक कोऑर्डिनेशन होना बहुत ज़रूरी है और इनके बीच में अगर कोऑर्डिनेशन हुआ तभी आपकी लाइफ एक बैलेंस हो सकती है। और अगर इनके बीच में अगर आप बैलेंस बनाने में नाकाम रहे तो आपकी लाइफ में डिजीज़ होंगी, चीज़ें ख़राब होंगी, आपका जो किसी भी तरीके का लाइफ का स्ट्रक्चर है वो ख़राब होगा, ठीक है। तो ये पांचों चीज़ें हैं और इनसे ही टेन थाउजेंड्स ऑफ थिंग्स बनी है। टेन थाउजेंड्स ऑफ थिंग्स, इसमें जो taoism है, डाओ जी जिंग जो किताब है, उसमें बार बार टेन थाउजेंड्स थिंग्स के बारे में बात की गई है। तो टेन थाउजेंड का मतलब है जितनी भी चीज़ें हैं सब के बारे में बात आ गई। तो हज़ारों जो चीज़ें हैं वो यहीं से बनी हैं, यिन की और यान की, यानी कि यिन की यानी कि जो फेमाइन एनर्जी है और यांग की यानी मैस्कुलिन एनर्जी जो है उसकी बात हो रही है, पॉजिटिव और डार्क और सनी साइड की बात हो रही है। तो पांचों एलिमेंट सभी के सभी इसी से बने हैं, सब के सब चीज़ें इसी से बनी हैं, बस आपको उनके बीच में कोऑर्डिनेशन बना के रखना है। एक ये वाला कॉन्सेप्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है, फ्लो विद द टाइड, है ना, वो बात करते हैं।
हुआवे बोलते हैं इसको, हुए, हुआवी। देखिए हुएवे क्या होता है? हुएवे मतलब होता है action of non action, doing nothing, यानी कि कुछ करना ही नहीं है इसके लिए तो आपको। तो इसका मतलब आप समझेंगे। अब इस चीज़ में ना आप मतभेद भी रख सकते हैं, इसमें कोई गलत नहीं है, मतभेद रखना भी आपकी ओपिनियन है, लेकिन क्या कहा डाओजी जिंग में लोत्सु ने वो समझिए। उन्होंने कहा the way never act yet nothing is left undone, कि अगर आप कुछ भी नहीं करते लेकिन फिर भी वो कुछ जो चाहते हैं वो हो जाता है। ये वाली जो चीज़ है ना, ये तो कहेंगे कि बड़ा मज़ेदार है, तो मज़ा ही आ जाएगी, कुछ करना भी नहीं पड़े और अपने आप हो गया। देखिए वो एक ऐड आती है, वो इस कॉन्सेप्ट पे आप, मैं आपको एक मिनट लूँगा बस। वो एक, एक बुढ़ी लेडी होती हैं, वो यहाँ पे बैठी होती हैं, उनके हाथ से उनकी लाठी गिर जाती है। एक लड़का यहाँ पे चॉकलेट खा रहा होता है, वो कहते हैं बेटा मेरी ये लाठी उठा के दे दोगे क्या? बेट लड़का कुछ करता नहीं है, अपनी चॉकलेट खाता रहता है। आंटी उठती हैं, इस लकड़ी को उठाती हैं, इतनी देर में एक बड़ा सा ऑब्जेक्ट आके यहाँ पे जहाँ पे बैठी थी वहाँ पे आके गिर जाता है। तो ये आंटी कहती हैं बेटा थैंक यू, तुमने कुछ नहीं किया, अगर वो कुछ कर देता, वो लकड़ी उठा के दे देता, तो ये आंटी क्या होती, दब के मर जाती। तो ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, ये इसी पे बना है, ये मान लीजिए हुआ हुए पे बना है। हुए क्या है, इसमें आपका कतई ये मतलब तो बिल्कुल भी नहीं है कि आप बिल्कुल सो जाइए, एकदम से आलसी होके पड़ जाइए, आपको कुछ भी नहीं करना है। इसका मतलब एक्चुअल में ये है कि आपको करना है लेकिन एफर्टलेस एक्शन करना है, स्मार्टली काम करना है, एक्शनलेस एक्शन करना है, आपको किसी चीज़ को ज़्यादा पुश नहीं करना है, बहुत ज़्यादा उसके खिलाफ नहीं जाना, नेचर के रूल्स के खिलाफ नहीं जाना है। Taoism में यही तो है ना कि फ्लो विद द टाइड. तो आप ये मत कीजिए कि आप अपना पूरा का पूरा पावर लगा रहे हैं किसी चीज़ को चेंज करने में, अपनी डेस्टिनी को चेंज करने में। एक्चुअल में ऐसा होगा नहीं, ऐसा कहा Lao Tzu ने। उन्होंने कहा कि अगर आप चाहोगे कि किसी चीज़ को, जैसे हो ना कि हाथ की उंगली में जितना पानी को जितना दबाओगे उतना वो निकल जाएगा हाथ से, उसी तरीके की बात है। इन्होंने कहा कि जितना आप एक तरीके से इसको बदलना चाहोगे उतना आपके हाथ में रहेगा नहीं, इसलिए आपको क्या करना है, किसी चीज़ को हार्ड प्लान बना के, मॉडल बना के सिचुएशन को कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करनी है, बस आप चलते जाइए अपनी तरीके से, जो चीज़ है वो अपने आप ठीक हो जाएंगी। तो Lao Tzu का एक और वो है कोट है, उसमें उन्होंने कहा कि अगर आप चलते जाएंगे और अपना अपना रास्ता अगर आप नहीं बदलेंगे तो अल्टीमेटली आप एक दिन वहाँ पहुँच जाएंगे जहाँ पे आपको पहुँचना था, जो आपकी ट्रू मायने में आपकी डेस्टिनी थी, आपका जो मंजिल थी, वहाँ पे आप पहुँच जाएंगे। ठीक है, तो इस चीज़ में आप हो सकता है कुछ लोग नहीं माने, इस चीज़ को ना बिलीव करें कि हाँ अपना रास्ता खुद तय करना चाहिए, अपनी किस्मत खुद लिखनी चाहिए, वो एक अलग बात है। लेकिन Lao Tzu का ये मानना था हुआवे में, हुए में कि क्या होता है कि आप जो नेचर का रूल है, लाओ का जो रूल है, टाओ का जो रूल है, उसको तोड़ नहीं सकते, तो आप कुछ कीजिए ही मत, अपने आप हो जाएगा। ये वाली बात थी।
ठीक है, अब बात करते हैं जुंगसू का क्या आइडिया था टाओ के बारे में। तो उनका क्या कहना था, एक बात थी, उन्होंने फंडामेंटली वननेस की बात की। उन्होंने कहा कि जो भी चीज़ें हैं ना, सब कुछ ब्रह्मांड में वो एक ही है, फंडामेंटली एक है, उनमें स्पिरिट है, टाओ का ही, वो टाओ से ही निकली है, टाओ में ही विलीन हो जानी है एक दिन। तो आप इनको ऐसे मत मानिए कि सब चीज़ें अलग हैं, एक एक करके उनमें डिफ्रेंशिएट मत कीजिए उनको। और जो लोग अप, इस आइडिया को अपोजिट अपोज करते हैं, कहते हैं कि नहीं नहीं ये एक नहीं है, यिन यान अलग अलग हैं, उनका समन्वय होना ज़रूरी नहीं है, सिर्फ यान की तरफ होना चाहिए, वो एक्चुअल में वो पेटी माइंड है। एक्चुअल में इनका ये कहना था, उनका कहना कि उनको पता ही नहीं है चीज़ों का, अभी वो चीज़ों को समझे ही नहीं है, इसीलिए वो इस तरीके की बात कर रहे हैं। वो पार्शियल ट्रूथ को जानते हैं, वो एब्सोल्यूट ट्रूथ को नहीं जानते हैं, वो सच को नहीं जानते हैं। ठीक है, उन्होंने ये तक कहा कि do not meditate, do not cogitate, follow no school, follow no way and then you will attain the Tao. Tao को आप अटेंड करने के लिए आपको किसी स्कूल जाने की ज़रूरत नहीं है, मेडिटेट करने की ज़रूरत नहीं है। ये वैसा सा कॉन्सेप्ट है जैसे कि Confucianism में रेन था, रेन को आप अचीव नहीं कर सकते। उन्होंने क्या किया कि सोशल हार्मनी को आ, आपको स्प्रेड करना है, अच्छाई के काम करने हैं, वर्च्यूज़ को आप ऐसे नहीं कि एक दिन आपको कोई स्वर्ग है जैसे मिल जाएगा या कोई निर्वाण है वो मिल जाएगा। एक्चुअल में ऐसा कुछ नहीं है। टाओ के लिए आपको ऐसा कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ समन्वय बना के रखना है, सिर्फ आपको बैलेंस बना के रखना है। जो चीज़ें टाओ ने आपको दी हैं, जो भी एनर्जी आपको दी है, आप सब उसके हिसाब से काम करते जाइए, अल्टीमेटली आप टाओ में विलीन हो जाएंगे। ठीक है, तो रिटर्न टू द टाओ का कॉन्सेप्ट यही है कि सब कुछ जो है वो वो पांच एलिमेंट से बना है, टाओ से निकला है। एक दिन उसकी एक स्थिति आएगी, वो अपनी एक्सट्रीम फॉर्म पे चला जाएगा, फिर विलीन हो जाएगा। ठीक है, ये बात है। जैसे कि एक पौधा है, एक बीज है, उससे बड़ा हुआ पौधा बना, उसके फूल लगा, वो फूल अपने एकदम फैला, बहुत सुंदर बना, और एक दिन वो क्या हुआ, मुरझा गया। मुरझाने के बाद फिर मिट्टी में मिल गया और फिर से एक तरीके से वो बीज वहाँ से उगेंगे। तो क्या होगा, एक एक्सट्रीम फॉर्म तक गया, अच्छी क्वालिटी तक गया, और उसके बाद रिवर्ट वहाँ तक अपोजिट वहीं पहुँच गया जहाँ से उसका ओरिजिनेशन हुआ था। तो कुछ भी चीज़ें हैं वो सब की सब टाओ से ही मिली हैं और एक दिन टाओ को ही आपको लौटा देनी पड़ेंगी। उसमें लाइफ और डेथ भी उसी चीज़ का हिस्सा है। लाइफ और डेथ का क्या कॉन्सेप्ट है, उसमें क्या कहा गया कि देखिए लाइफ और डेथ को आप अलग-अलग मत जानिए, ये एक ही रियलिटी के दो पहलू हैं, एक सिक्के के दो पहलू हैं। जैसे यिंग और यान है, उसी तरीके से ये भी लाइफ और डेथ भी क्या है, यान मान लीजिए लाइफ को, यिन मान लीजिए डेथ को। तो ये होना ही होना है, आप इसको रोक नहीं सकते। ठीक है, जैसे समर और विंटर है वो होगी, नाइट और डे है वो होगी, वो भी एक पहलू है, साइक्लिक फेज है। उसी तरीके से लाइफ के भी ये फेज हैं, एक दिन लाइफ होगी फिर डेथ भी होनी है। तो इसीलिए आप डेथ है वो न्यूट्रल है, उसको आप न तो पॉजिटिव देखेंगे न नेगेटिव देखेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप डेथ का वेट करें कि अरे रे रे होनी चाहिए तो वो कब होगी कब होगी। उसके लिए आप डिज़ायर भी नहीं रखनी है और उसके लिए आपको उससे डर भी नहीं रखना है। तो वो तो टाओ ने आपके लिए निश्चित रूल बना दिए हैं, उसको आप ब्रेक नहीं कर सकते। जस्ट फ्लो, अपना काम करते रहिए, एक दिन होना होगा वो होगा ही, ठीक है। तो taoism के कुछ मंदिर भी हैं और इस तरीके के सुंदर पहाड़ियों के ऊपर इस तरह के चाइना में भी बने हुए हैं और ये इस तरीके का इसका फीचर है। तो इस तरीके से taoism की चीज़ें हमने देखी। आई होप आपको सब कुछ समझ में आया होगा। Confucianism का वीडियो आप ज़रूर देखिएगा ताकि आपको उस तरीके, उस समय पे क्या हालात चल रहे थे चाइना में वो समझ में आए और Confucianism भी समझ में आए, वो एक इंपॉर्टेंट फिलोसॉफी है। Okay, so thank you so much for watching this video and अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आने वाले वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने जो भी डाउट्स हैं या फिर जो भी आपके विचार हैं वो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। So thank you so much for watching this video. Have a good day, see you next video.